Redmi Note 5 Pro के लिए साकिल भाई की तरफ से Pixel Experience प्लस एडिशन का जो है यहाँ पे बिल्कुल Android 12 बिल्ड आ गया है। हालांकि ये अभी ऑफिशियल नहीं है, अनऑफिशियल है और इसके अंदर आपको काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो कि कुछ थोड़ा सा एक्स्ट्रा ही मिल रही हैं, जिनके बारे में आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखना। और इसके अंदर जैसे कि आपको एक चीज़ जो मेन आपका मिलता है उसके बारे में हम बता दें कि यहाँ पे आपका जो है Material you तो आपको मिलते हैं, लेकिन इसके अंदर Game Dashboard भी आपको मिलने वाला है, जिसके बारे में आपको पूरी तरीके से बताऊंगा क्या कुछ है और किस तरीके से काम करता है। तो बस वीडियो में आप लास्ट तक बने रहें, आपको सारी चीज़ों के बारे में बताऊंगा। साथ साथ इसके अंदर एसडी कार्ड भी आपका काम करता है, किस तरीके से काम करेगा, क्या करना पड़ेगा या क्या कुछ नहीं, तो सारी चीज़ें जो भी है मैं आपको यहाँ पे वीडियो में बताऊँगा। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। Pixel Experience का, Pixel Experience प्लस का ये Android 12 बिल्ड है, जो कि फ़िलहाल अभी तो अनऑफिशियल बिल्ड है। तो ये जो है आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से हमें मिल जाता है Android 12। अक्टूबर 2021 का सिक्योरिटी पैच मिलता है और इसके अंदर कर्नल जो है वो आपको मिलता है मिनिमल का E S R nineteen kernel देखने को भी आपको इसके अंदर में मिल जाता है। तो ये था आपका यहाँ पे अबाउट जो कि एंड्रॉयड वर्जन यहाँ पे पूरा। एंड साइड में जैसे कि होम स्क्रीन पे आपको गूगल डिस्कवर मिल जाता है। बाकी यहाँ पे आपका स्टेटस बार हो गया और ये बिल्कुल स्मूथ काम कर रहा है, हल्का लैग करता भी तो कभी कभार, बाकी इंटरनेट के अंदर सब कुछ सेम ही आपका है। और यहाँ पे आप देखोगे तो माइक और कैमरा को जो है आप यहाँ से चाहो तो डिसेबल भी कर सकते हो, ब्लॉक कर सकते हो, ये चीज़ आपको मिल जाएगा। और यहाँ पे जो है बार बार लोकेशन का जो है आता है, हर बार हर थोड़ी थोड़ी देर में जो है लोकेशन वाला आता है। तो यहाँ पे अभी आपको दिखाता हूँ, तो यहीं पे जो है आपका ये लोकेशन बार बार आता है, लोकेशन वाला। जब भी हम यहाँ पे कुछ भी करते हैं तो थोड़ी थोड़ी देर में वो आता रहता है। जैसे कि आप देख सकते हो फिर से आया, ये फिर से हर थोड़ी देर में आता रहता है। तो ये चीज़ थोड़ा सा यहाँ पे देखने को मिलेगा आपको। बाकी तो यहाँ पे आपका यहाँ फ़िलहाल आपके टाइल्स के अंदर में कुछ एक्स्ट्रा ऐसा कुछ तो नहीं है, यहाँ पे सिमिलर ही आपको मिल जाता है। जैसे कि डार्क थीम आपका एक्स्ट्रा डिम थ्री डॉट पे रीसेट है, ये सारी चीज़ें आपको मिल जाती है। पावर मेन्यू आपको नॉर्मल मिलता है जैसे कि बाकियों में मिल जाता है। और वॉल्यूम पैनल आपका यहाँ पे जैसे कि आप देखोगे तो कुछ इस तरीके से वॉल्यूम पैनल है, जिसमें ऊपर आपको मिल जाता है साइलेंट वाइब्रेशन और थ्री डॉट पे बाकी के ऑप्शन आपको फिर इस तरीके से मिल जाते हैं। और ऐप ओपनिंग के अंदर आपको यहाँ पे ज़रूर आपको काफ़ी अच्छी ऐप ओपनिंग मिल जाती है। कभी कभार बस है कि हल्का लैग करता है, वो भी कभी कभार ही है, बाकी तो ऐसे आपका काफ़ी स्मूथ एनिमेशन। और जैसे कि इसमें आपको यहाँ पे नीचे सेलेक्ट का ऑप्शन मिल जाता है, सेलेक्ट कर दिया गया है तो आप इसका यूज़ कर पाओगे। और यहीं पे आपको जो है साइड में जैसे कि मिल जाता है लेंस वाला भी, तो किसी भी पिक्चर को आप इस तरीके से यूज़ कर सकते हो, सर्च कर सकते हो। साथ साथ यहाँ पे आपका जैसे कि कोई भी वीडियो प्ले करते हो यूट्यूब यूट्यूब तो उसकी भी लिंक को आप डायरेक्ट कॉपी कर पाओगे एंड प्ले भी रहता है। बाकी स्क्रीनशॉट मिल जाता है, साइड में क्लियर ऑल मिलता है, लेकिन अगर आप यहाँ पे थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट कैप्चर करोगे तो फिलहाल अभी नहीं मिलता इसके अंदर में, लेकिन बटन के थ्रू आप कैप्चर करोगे तो यहाँ पे जहाँ पे आपको कैप्चर करने के लिए मोर आपको ये चीज़ देखने को मिलेगा, वो भी जिस जगह आपका लॉन्ग स्क्रीनशॉट के एरिया रहता है कि हाँ उतने पे लॉन्ग स्क्रीनशॉट आप कैप्चर कर पाओगे तो उस जगह आपको कैप्चर मोर शो करता है। और यहाँ पे आपके कॉलिंग के अंदर में आपका वोल्टी काम करता है, वीडियो कॉल का बग है अभी वीडियो कॉल काम नहीं करता। बाकी आपका Bluetooth audio media and calling दोनों पे ही काम करता है, तो आप उसका भी यहाँ पे यूज़ जो है कर पाओगे, उसमें दिक्कत नहीं आता। और जैसे कि कैमरे की बात करते हैं तो कैमरा आपका नॉर्मली डिफ़ॉल्ट मिलता है इसके अंदर में, और कैमरा एक्सेस होने के बाद जैसे कि आपका इंडिकेट करता है ऊपर स्टेटस पर वो करेगा। एंड जी के आप 8.1 यहाँ पे अगर आप यूज़ करते हो तो अच्छे से यूज़ कर पाओगे। और लोकेशन जैसे कि मांगता है सभी में अभी android 12 में, तो इसी तरीके से आपका ये लोकेशन मांगने वाला है जो कि काफ़ी अच्छा हो चुका है पहले से तो। और यहाँ पे आप जी कैम भी यूज़ कर पाओगे अच्छे तरीके से, 8.1 बिल्कुल अच्छे से काम कर रहा है। इसका वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। एंड जैसे कि यहाँ पे आपको मिलता है एफएम, ये भी काम कर रहा है। और यहाँ पे आपका फिलहाल तो एप्लीकेशन सभी लेटेस्ट ही हैं, हालांकि गूगल फोटो इसके अंदर आपको अनलिमिटेड स्टोरेज नहीं मिलता है, गूगल फोटो आपका बिल्कुल इसके अंदर में नॉर्मल वाला ही देखने को मिल जाता है। और एप्लीकेशन तो ऐसे लेटेस्ट है, आपका कैलकुलेटर सारी चीज़ें जो है लेटेस्ट है। एंड यहाँ पे आपका इस तरीके से पॉपअप देखने को मिलेगा। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ इसका सेटिंग्स, होम सेटिंग, जिसमें आपको ये पिक्सल लॉन्चर देखने को मिल जाता है। और अगर आप विजेट्स में जाते हो तो यहाँ पे विजेट्स भी आपको जो है सभी लेटेस्ट विजेट्स ही देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि क्लॉक यहाँ पे android 12 वाला क्लॉक आपको ये चीज़ मिल जाएगा, तो आप यहाँ से ऐड कर सकते हो अगर आपको ऐड करना है। और इसके अंदर Material you भी मिल जाता है, वॉलपेपर एंड स्टाइल में अगर आप जाओगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो। एंड वॉलपेपर आप यहाँ से चेंज कर पाओगे, माई फोटोज़ भी मिल जाता है। और ये Material you जो है आपको यहाँ पे मिल जाएगा। और साथ साथ इसका बेसिक कलर भी मिल जाता है, अगर आप चूज़ करना चाहो बेसिक वाला तो कर सकते हो, या फिर वॉलपेपर बेस्ड भी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। और थीम्ड आइकन मिलता है, आप देख सकते हो यहाँ पे, जो कि बिल्कुल आइकन्स आपके वॉलपेपर बेस्ड ही है, यहाँ पे थीम बेस्ड है इसके ग्रीन ग्रीन से। और यहाँ पे डार्क थीम आप यहीं से इनेबल कर सकते हो। नीचे फिर आपको ऐप ग्रिड भी मिल जाता है। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाती हैं। वहीं अगर हम प्ले स्टोर में चलते हैं तो हालांकि इसका जो प्ले स्टोर है वो आपको सर्टिफाइड नहीं मिलता, तो इसके लिए आपको रूट करना पड़ेगा, सर्टिफाइड करना पड़ेगा, जिसकी वीडियो आपको आई बटन और डिस्क्रिप्शन पे मैं दे दूंगा, तो आप एक बार देख लेना, क्योंकि इसके अंदर बाय डिफॉल्ट तो नहीं मिलता सर्टिफाइड। और सेटिंग्स में अगर जाओगे तो नेटवर्क एंड इंटरनेट मिल जाता है, जिसके अंदर आपका यहाँ पे मोबाइल नेटवर्क जो कि सारी सेटिंग्स जो है अच्छे से काम करे, wifi plus hotspot same time पे आप यूज़ कर पाओगे, इसमें दिक्कत नहीं। नीचे फिर एडेप्टिव कनेक्टिविटी मिल जाती है, जिसमें बैटरी लाइफ इससे जो है आपकी इंप्रूव होती है, तो इसे बाय डिफॉल्ट इनेबल ही रहता है, इनेबल रहने देना। कनेक्टेड डिवाइस के अंदर आपका यहाँ पे ब्लूटूथ जैसे काम कर रहा है, कास्ट भी आप यूज़ कर पाओगे, बाकी के ऑप्शन भी अच्छे से काम करें तो वहाँ वहाँ भी आपको दिक्कत नहीं मिलती है। और ऐप्स में अगर आप जाओगे तो यहाँ पे आपको मिलता है डिफ़ॉल्ट ऐप, जिसमें आपका होम ऐप जैसे कि पिक्सल लॉन्चर है, और यहीं पे आपको मिलने वाला है गेम सेटिंग, जो कि आपका है Game Dashboard. आप देखोगे तो यहाँ पे ये इनेबल कर सकते हो और साथ साथ डू नॉट डिस्टर्ब भी दिया गया है। तो इसके बारे में हम आगे गेम में आपको बताएंगे बिल्कुल सही से। तो फिलहाल यहाँ पे अभी हम इसे छोड़ते हैं, यहाँ से आप इनेबल कर पाओगे इस चीज़ को। और फिर नीचे आपको असिस्टेंट मिल जाता है और यहाँ से जो है आप यहाँ पे ओके गूगल यूज़ कर पाओगे, जो कि काम कर रहा है यहाँ पे, तो इसमें आपको दिक्कत नहीं होने वाला है। और अब चलते हैं हम नोटिफिकेशन के अंदर में। तो फिलहाल यहाँ पे हमें नोटिफिकेशन में चलना है। यानी यहाँ पे अगर आप देखोगे तो पूरी सेटिंग्स आपकी सेम रहने वाली, जैसे कि बाकी android 12 पे आपको मिलता है, बिल्कुल सेम आपको मिलेगा।
और अब बैटरी में चलते हैं तो भाई यहाँ पे आपको बैटरी यूजेस मिल जाएगा एंड साथ साथ यहाँ पे आपको मिल जाता है बैटरी सेवर, जिसमें एक्सट्रीम बैटरी सेवर भी मिल जाएगा एंड बाहर आपको बैटरी मैनेजर मिल जाता है। और यहाँ पे जैसे कि बैटरी परसेंटेज मिलता है जो कि बाकी में आपको देखने को नहीं मिलता। यहीं अगर हम बात करें बैटरी की तो यहाँ पे टू आवर फिफ्टी परसेंट ब्राइटनेस पे वीडियो प्ले करने के बाद सेवेंटी थ्री परसेंट बैटरी हमारी बची है, जो कि अभी फिलहाल ठीक ठाक ही बैटरी ज़्यादा अच्छी नहीं मिलती। और एक चीज़ और है कि यहाँ पे बैटरी यूजेज जो है थोड़ा लेट ऐड हुआ था, स्क्रीनशॉट जब कैप्चर किया था आप देख सकते हो वन आवर नाइनटीन मिनट ही दिखा रहा है मैक्स प्लेयर पे, तो ये थोड़ा सा डिले ऐड हुआ था। और अब एसडी कार्ड की बात करें तो इसके अंदर आपका एसडी कार्ड काम करता है, हालांकि आपको करके अभी तो दिखा नहीं रहा हूँ, लेकिन ऑलरेडी टेस्ट करने के बाद ही आपको बोल रहा हूँ कि रिकवरी पे एसडी कार्ड लगा के जाओगे, किसी भी रिकवरी को आप इस पर यूज़ करो, रिकवरी पे जाओगे, किसी भी आप रिकवरी को यूज़ करो, एसडी कार्ड लगा के आप रिकवरी पे जाओगे तो कोई भी प्रॉब्लम स्टक वाली ऐसी कोई नहीं आती। यहाँ पे आपका बिल्कुल प्रॉपर फिक्स है सभी रिकवरी के लिए। और यहाँ पे आपका जो साउंड है इसके अंदर आपको लाइव कैप्शन मिल जाता है, मीडिया देखने को मिल जाएगा जो कि आपका बाकियों की तरह ही है। नीचे फिर आपको वही अदर साउंड एंड वाइब्रेशन की सेटिंग जो है वो आपको मिल जाएगी। एंड बाकी आपका यहाँ पे डिस्प्ले के अंदर चलते हैं तो एडिप्टिव ब्राइटनेस जो कि आपका ऑटो ब्राइटनेस से काम कर रहा है, लाइव डिस्प्ले जो कि लॉक स्क्रीन मिल जाता है, तो यहाँ पे आपको जो है बैक अप ऑन जेस्चर मिल जाएगा। और अगर हम यहाँ पे बैक करते हैं तो बाहर हमें स्क्रीन टाइम आउट मिल जाता है, डार्क थीम मिल जाता है, ये भी अच्छे से काम कर रहा है। नाइट लाइट भी बिल्कुल वर्किंग है, इसके अंदर में कोई प्रॉब्लम नहीं आती। रोटेशन आपको यहाँ पे भी वही वाला मिल जाता है जिसमें आप फेस डिटेक्शन वाला इनेबल कर सकते हो, जो कि आपकी पिक्चर फ्रंट कैमरे के थ्रू डिटेक्ट करता है आपको। हालांकि इससे कोई भी आपका पिक्चर कहीं भी स्टोर ये नहीं करता, सिर्फ डिटेक्ट करता है। एक्यूरेसी आपकी बढ़ जाती है इससे रोटेशन की। एंड यहाँ पे आपको डबल टैप टू बैक मिलता है जो कि अच्छे से काम कर रहा है, तो इसके अंदर भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आती है, बिल्कुल वर्किंग मिल जाता है। और वॉलपेपर एंड स्टाइल ऑलरेडी आपको दिखा चुका है, जैसे कि एंड एसेसिबिलिटी मिल जाती है जिसमें भी आपको यहाँ पे भी सेम ही मिल जाता है, बाकियों की तरह एक्स्ट्रा डिम मिल जाता है, जो कि आप ब्राइटनेस बिल्कुल लो करने के बाद और भी लो करना चाहते हो फिर यहाँ पे एक्स्ट्रा डिम का आप यूज़ कर सकते हो। टोगल भी दिया गया है हालांकि इसका। बाकी तो यहाँ पे आपको यही सारी सेटिंग्स आपको मिलेगी नॉर्मली। एंड सिक्योरिटी के अंदर जाते हो तो यहाँ पे आपका जैसे कि आपको यहाँ पे इंक्रिप्टेड नहीं मिलता है, आप देख सकते हो फ़ोन नॉट इंक्रिप्टेड है। और यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आपको फिंगरप्रिंट मिलता है और पैटर्न साइज जैसे कि कुछ इस तरीके से पैटर्न आपको मिलेगा। और यहाँ पे आपका फिंगरप्रिंट जो है कुछ इस तरीके से ऐड हो जाता है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अभी आपको टेस्ट करके भी दिखा देते हैं किस तरीके जो है ये काम कर रहा है। तो ये हमारा जो है बिल्कुल अच्छे तरीके से काम कर, इसके अंदर हमें कोई भी दिक्कत नहीं आती है। एनिमेशन भी आप देखोगे तो बिल्कुल इस तरीके से आ रहा है, कोई भी फ्लिकर ऐसा कुछ नहीं देखने को मिला। स्क्रीन लॉक आपको मिल जाता है, सेटिंग्स नॉर्मल ही रहेगी। लोकेशन आपका जो कि जीपीएस यहाँ पे काम कर रहा है और सेफ्टी एंड इमरजेंसी भी मिल जाता है यहाँ पे, जैसे कि ये भी दिया गया है यहाँ पे इमरजेंसी कॉन्टैक्ट, ये सारी चीज़ें आपको मिल जाती है। एंड नीचे फिर आपको पासवर्ड एंड अकाउंट मिल जाएगा और डिजिटल वेलबींग बिल्कुल अच्छे तरीके से यहाँ पे वर्किंग मिल जाता है, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। गूगल मिलता है एंड सिस्टम मिल जाता है। सिस्टम में आपको जेस्चर देखने को मिलेगा, लैंग्वेज है और जेस्चर के अंदर आपका सिस्टम नेविगेशन है और यहाँ पे आप two button three button navigation use कर पाओगे। जेस्चर सेंसिटिविटी सेटिंग्स मिल जाते हैं, असिस्टेंट भी दिया गया है। थ्री बटन नेविगेशन अगर आप यूज़ करते हो तो भी आप अच्छे से यूज़ कर पाओगे, कोई दिक्कत नहीं आता। और होम बटन पे पिक्सल एनिमेशन भी मिलता है आपको यहाँ पे।
तो ये आपका बिल्कुल अच्छे से काम कर रहा है। फिर नीचे आपको 100 मोड मिल जाता है जो कि अच्छे से काम कर रहा है ये भी। तो यहाँ से आपको पिल से बिल्कुल जो है स्वाइप डाउन करना है तो इनेबल हो जाएगा। स्वाइप अप कर दोगे तो ये आपका 100 मोड जो है क्लोज हो जाएगा। और नीचे अगर आप चाहो तो शॉर्टकट भी ऐड कर सकते हो इसका, तो ये भी आपको मिल जाएगा। तो ऐसे आप जैसे सर पिल है तो यहाँ पे शॉर्टकट की ज़रूरत ही नहीं है। बाकी यहाँ पे वॉल्यूम की पे भी आप चाहो तो ऐड कर सकते हो। फिर पावर बटन पे आपको असिस्टेंट मिल जाता है, इनेबल कर पाओगे। फिर लास्ट में रिंगिंग मिलता है और यहाँ पे फिर कुछ ऐसा कुछ नहीं मिलता है, रीसेट ऑप्शन ये सारी चीज़ें मिल जाती है और टिप्स एंड सपोर्ट ये जो इसकी नॉर्मली आपको मिलता है पिक्सल में। अब बात करें टू स्कोर की तो one lakh fifty two thousand seven hundred seven हमें मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छा एंड स्कोर आपको मिलता है। और अब हम बात करते हैं इंस्टॉलेशन के बारे में। तो यहाँ पे आपको सिर्फ और सिर्फ रोम डाउनलोड करना है और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। एच डी एच डी कार्ड आपका सभी रिकवरी पे काम करता है, इसलिए आप यहाँ पे कोई भी रिकवरी यूज़ कर सकते हो। बस जो भी रिकवरी यूज़ करना, लेटेस्ट रिकवरी यूज़ करना, और यहाँ पे कोई भी आप यूज़ कर सकते हो, कोई भी रिकमेंडेड रिकवरी नहीं है यहाँ पे, आप कोई भी कर सकते हो। और रोम फ्लश करने के पहले आप जो है अपने सिक्योरिटी में जा करके चेक कर लेना कि आपका फ़ोन जो है पहले जो पहले जो रोम यूज़ कर रहे हो वो जो इंक्रिप्टेड है या नहीं। तो मी आई पे भी इसी तरह आपको पासवर्ड एंड सिक्योरिटी के अंदर आपको मिलता है, तो वहाँ पे जाके आप पासवर्ड एंड सिक्योरिटी के अंदर प्राइवेसी है तो वहाँ पे आप जाके चेक कर सकते हो। एंड सिंपली आपको रिकवरी पर अपने जाना है और रिकवरी पे आने के बाद अब जैसे कि आपको बताया कोई भी रिकवरी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो, इसके अंदर में कोई भी यूज़ कर सकते हो। उसके बाद आपको रिकवरी पे आने के बाद वाइप पे जाना है and Dalvik cache system vendor data, इन पांचों को जैसे कि नॉर्मली आप फ्लश करते हो उसी तरीके से इन पांचों को आपको सेलेक्ट करके स्वाइप टू यहाँ पे वाइप कर देना है। तो ये आपका यहाँ पे जो है वाइप हो जाएगा। उसके बाद आपको सिंपली अपने इंस्टॉल में जाना है, आप जहाँ भी रोम रखो उस फोल्डर पे जा करके सिंपली आपको अपने रोम को सेलेक्ट करना है और इसे जो है फ्लश कर देना है यहाँ पे, और थोड़ा सा वेट कर लेना है यहाँ पे। जब आपका रोम फ्लश हो जाए एक से दो मिनट के अंदर, तो यहाँ पे आपका जो है सिंपली आपको इसको वाइप कैच कर देना है। अब यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि अगर आप यहाँ पे इंक्रिप्टेड रोम से नहीं आ रहे हो, किसी नोट इंक्रिप्टेड रोम से, जैसे कि मैं आया हूँ, तो यहाँ पे सिंपली आप रिबूट सिस्टम पे क्लिक करके रिबूट कर सकते हो रोम फ्लश करने के बाद। और अगर आप किसी इंक्रिप्टेड रोम से आ रहे हो तो फिर आपको यहाँ पे फॉर्मेट करना पड़ेगा। तो अगर आप किसी इंक्रिप्टेड रोम से आए हो तो सिंपली रोम फ्लश करने के बाद आप जो है रिबूट मत करना, फॉर्मेट कर देना, यहाँ पे यस लिख कर फॉर्मेट कर देना, उसके बाद रिबूट आप कर देना। तो इस तरीके से आपको इंस्टॉल करना है। और जो नॉट इंक्रिप्टेड है तो रोम फ्लश करने के बाद डायरेक्ट रिबूट कर सकते हो, कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं है। और कोई भी रिकवरी आप यूज़ कर सकते हो, जैसे कि आपको बताया इसमें आपको एसडी कार्ड वाली प्रॉब्लम किसी में भी नहीं आती, किसी भी रिकवरी के अंदर में। और कुछ इस तरीके से बूट एनिमेशन मिल जाता है पिक्सल का। और आपका जो फर्स्ट बूट होगा उसके अंदर आपको वही पाँच मिनट के अंदर ही ऑन हो जाता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता, पाँच मिनट के अंदर आपका ऑन हो जाएगा। और यहाँ पे फर्स्ट टाइम जो है कि इस तरीके से कीप स्टॉपिंग आता है, तो इससे कोई दिक्कत नहीं, कभी कभार आ जाता है बीच रोम पे भी, लेकिन इससे कोई प्रॉब्लम उसे होता नहीं है। तो ये चीज़ आपका शो करेगा भी फिलहाल कभी कभार, वो भी कभी कभार ना के बराबर ही। एंड आप सिंपली सेटअप अपना कंप्लीट कर लेना। और जैसे कि प्री इंस्टॉल एप्लीकेशन अगर आप देखोगे तो ये सभी एप्लीकेशन है जो कि आपको इसके अंदर में प्री इंस्टॉल आपको मिल जाएंगे। और आपको दिखा देता हूँ सेटिंग्स पे भी चल के कि यहाँ पे जो है ये इनक्रिप्टेड नहीं है, क्योंकि ये रोम जो है फुल डिस्क इनक्रिप्ट इंक्रिप्शन है, क्योंकि आपका एफ डी ई वाला रोम है, यानी कि आपका ये यहाँ पे इनक्रिप्टेड रोम नहीं है। अब बात करें गेम के बारे में तो यहाँ पे आपको मिल जाता है डैशबोर्ड, जो कि Game Dashboard आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ इस तरीके से है, जिसमें यूट्यूब लाइव भी आप कर सकते हो और आपका जो गूगल प्ले गेम लेवल है वो भी आपको मिल जाता है। और यहाँ पे ऑप्टिमाइजेशन वाला फिलहाल अभी इस गेम के लिए अवेलेबल नहीं है जैसे कि बता रहा है। और यहाँ पे ऊपर जो भी आप ऐड करोगे इसके आपको गेम जो आपका फ्लोटिंग मिल रहा है इसके साइड में ऐड होता जाता है। एफ पी एस जैसे देखोगे तो अब एफ पी एस भी यहीं पे ऐड हो चुका है, शो कर रहा है। तो इस तरीके से जो है आप यहाँ पे इसको इनेबल कर सकते हो। डू नॉट डिस्टर्ब भी है, स्क्रीन रिकॉर्डर भी, हालांकि स्क्रीन रिकॉर्डर भी अभी लैग करता है। बाकी यहाँ पे आप लाइव भी कर सकते हो, यूट्यूब पे लाइव भी मैं अपने पुराने वाले जो भी मेरा गेमिंग वाला है उस पर मैं करके देखा भी था, जो कि हो रहा था लाइव, कोई दिक्कत नहीं हो रही थी। यहाँ पे यूट्यूब के थ्रू जो है डायरेक्ट लाइव करता है, यहाँ से आपको शॉर्टकट मिल जाता है। और ये सेटिंग्स है जिस पे आप डायरेक्ट जाके यहाँ से चाहो तो आप इसको डिसेबल भी कर सकते हो। तो कुछ इस तरीके से फिलहाल अभी android 12 के अंदर आपको ये Game Dashboard मिलने वाला है यहाँ पे, जिसमें एफ पी एस इन्फो आप इनेबल कर पाओगे। तो फिलहाल हम ग्राफिक की बात करें तो यहाँ पे ग्राफिक आपको स्मूथ पे हाई, बैलेंस पे हाई और एच डी पे हाई तक मिल जाता है। तो हम यहाँ पे स्मूथ एंड हाई पे खेलेंगे। और परफॉर्मेंस की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे फिलहाल अभी android 12 के हिसाब से अगर मैं बात करूँ तो जो मुझे फर्स्ट पे जो है परफॉर्मेंस ज़्यादा बेटर थोड़ी सी लगी। हालांकि एंटूटू स्कोर इसका काफ़ी अच्छा है, लेकिन अगर हम परफॉर्मेंस की बात करूँ तो थोड़ी सी मुझे ए एस पी एक्सटेंडेड जो कि साकिल भाई की है रोम, उसकी जो है थोड़ी सी परफॉर्मेंस ज़्यादा अच्छी लगी थी। और यहाँ पे उसके बाद इस रोम की जो Pixel Experience की, तो यहाँ पे फिलहाल अभी जो है साकिल भाई की तरफ से जो रोम आ रही है थोड़ी सी ज़्यादा बेटर लग रही है यहाँ पे। तो अभी फ़िलहाल आपको इस तरीके से कुछ मिल रहा है जिसमें आपका कोई भी रिकवरी यहाँ पे रिकमेंडेड नहीं है, आप किसी भी रिकवरी पे जो है यूज़ कर सकते हो एस डी कार्ड को, कोई दिक्कत आपको नहीं आती। ये चीज़ भी आपको इसके अंदर मिल जाता है। और एस पी एक्सटेंडेड के अंदर भी अगर आप देखोगे तो वहाँ पे भी कोई दिक्कत नहीं, किसी भी रिकवरी पे आप यूज़ करो और यहाँ पे भी आप जो है आराम से एस डी कार्ड को यूज़ कर सकते हो। और अगर आप परफॉर्मेंस भी देखते हो तो बाकी रोम्स के मुकाबले आपको परफॉर्मेंस भी यहाँ पे थोड़ी सी बेटर ही आपको मिलती है। तो अब देखते हैं अभी फिलहाल फर्स्ट सेकंड बिल्ड इसी तरीके से चल रहा है सभी का। कुछ अपडेट के बाद जो है थोड़ा सा आपका फ़र्क पता चलेगा सभी का कि कौन सा जो है ज़्यादा बेटर आपका रहने वाला है फिलहाल अभी कंटिन्यू कुछ टाइम तक के लिए, क्योंकि लगातार इस तरीके से जो है अभी अपडेट्स आएंगे तो उनके बाद ही थोड़ा सा डिसाइड कर पाएंगे। लेकिन फिर भी अभी जो है मैं डेली लाइफ के लिए रिकमेंड नहीं करता। सोशल मीडिया जैसे कि डेली लाइफ एप्लीकेशन आप ये सब यूज़ करते हो, कुछ न कुछ बग्स आपको उन पर थोड़ा बहुत देखने को मिल सकता है। हालांकि मैं कंफर्म नहीं बोल सकता इस चीज़ के बारे में, लेकिन कुछ कुछ बग्स अभी android 12 के जैसे कि देखने को मिल रहा है जो डेली लाइफ यूज़ कर रहे हैं। जैसे कि कुछ कुछ थर्ड पार्टी एप्लीकेशन यूज़ करते हैं तो वो सपोर्ट नहीं मिलता। तो ये सब चीज़ें हैं जो कि अभी थोड़ी सी आपको प्रॉब्लम देखने को मिलेगी अभी कुछ अपडेट्स तक, जो कि धीरे धीरे अपडेट्स के साथ जो है ये सारी चीज़ें भी आपकी फिक्स होंगी। लेकिन अभी तो आपको ये सारी चीज़ें फेस करनी पड़ेगी। इसलिए अगर आप मैं इसलिए मैं अभी फ़िलहाल किसी को डेली लाइफ के लिए रिकमेंड नहीं करता। अगर फिर भी इन सबसे आपको फ़र्क नहीं पड़ता, अगर आप यूज़ करना चाहते हो तो कोई दिक्कत नहीं, आप यूज़ कर सकते हो। इससे परफॉर्मेंस आपको अच्छी ही मिल जाती है। अगर हम देखें android 12 के हिसाब से तो यहाँ पे इसके अंदर परफॉर्मेंस ठीक ठाक अच्छी आपको मिल जाएगी। तो बस यही था आज की इस वीडियो के अंदर में। और अगर आपको कुछ पूछना तो उसके लिए आप Comment करके पूछ सकते हो। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को भी लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर लीजिए ताकि अगली वीडियो जब भी अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाए। Thanks for watching.